Hello friends, तो kaise hain aap log? Ummed hai ki achhe hi honge aap log. तो मैं आ गया हूँ फिर से नई video लेकर के, और आशा है कि आप लोग को मेरी वीडियोस अच्छी लगती होंगी। इस video में मैं आपको Snapseed चलाना सिखाऊंगा, और हाँ, अच्छी लगती हो नहीं लगती हो मेरी video को ज़रूर से ज़रूर like करिएगा। ओके, like share ज़रूर करिएगा। चलिए, जो प्लस वाला बटन है, इस प्लस से हम अपनी फ़ोटो सेलेक्ट करते हैं। ऊपर थ्री लाइन देख रहे हैं तो आपको फ़ोटो के ऑप्शन मिल जाएंगे जो से सेलेक्ट करने हैं। चलिए, मैं अपनी फ़ोटो सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। मैंने सेलेक्ट कर लिया अपनी फ़ोटो, और ये ट्यून इमेज। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ क्रॉप। क्रॉप का ऑप्शन जो है आप जानते ही हैं, जाहिर सी बात है। ओके, ये क्रॉप कर लेंगे हम अपने हिसाब से। क्रॉप करने के बाद ट्यून इमेज, इसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। ब्राइटनेस, कंट्रास्ट, आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हो। सेचुरेशन से आपका चेहरा वगैरह जो होता है कलर लाल हो जाता है, और एम्बियंस जो, जो है वो ज़रूरी रहता है, उससे पूरा हमारा बैकग्राउंड मैच हो जाता है पूरा। और आगे है फिर सेलेक्टिव है। सेलेक्टिव से हम जहाँ चाहें वहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद हम अपने हिसाब से हम सेट कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं। और सेलेक्टिव भी बहुत बढ़िया ऑप्शन है। आप जहाँ देखिए, मैं हाथ पे सिर्फ चाह रहा हूँ, हाथ पे ही सिर्फ इफ़ेक्ट आ रहा है मेरे। और आप अपने हिसाब से इस सेलेक्टिव का साइज़ बड़ा छोटा कर सकते हो। और ये सेलेक्टिव आप आठ बार सेलेक्ट कर सकते हो, फिर दोबारा आप वो ऑप्शन खोल करके फिर दोबारा से आप कर सकते हो। देखिए, मैं आठ बार सेलेक्ट करूँगा, सब अलग-अलग से-, सेलेक्ट कर लूँगा। किसी भी तरह बस आपको आठ, आठ बार सेलेक्ट करना है, और कहीं भी आप कैसे भी सेलेक्ट कर सकते हो, साइज़ भी छोटी बड़ी कर सकते हो। ओके, मैं सेलेक्ट कर लूँगा सब। ओके, मैंने आठ बार सेलेक्ट कर लिया। अब देखिए प्लस का निशान नहीं हो रहा है। चलिए मैं अपनी फ़ोटो को डन कर सक डन कर लूँगा। और आप देख सकते हो कितना बढ़िया इफेक्ट आ गया तीन ही, तीन ही बार एडिट करने पे। ओके, सेलेक्टिव कर लेंगे, थोड़ा सा हमारा हेयर हो जाए, और हेयर पे हम सेलेक्ट कर लेंगे थोड़ा सा। एंड हम ये यहाँ पे थोड़ा सा रेड कलर का इफ़ेक्ट आ रहा है, तो इसको हम सेचुरेशन कम कर देंगे। सेचुरेशन की वजह से ऐसा होता है कि रेड कलर का इफ़ेक्ट आ जाता है ज़्यादा, ख़ास तौर पे बॉडीज़ पे रेड कलर का इफ़ेक्ट आ जाता है। और सेचुरेशन भी बढ़िया है, बट यार वो बॉडीज़ पे कलर आ जाता है रेड कलर का। ओके, डन कर लेंगे। डन करने के बाद हमारा आता है डिटेल का ऑप्शन। इसमें आपको स्ट्रक्चर मिलेगा, इससे, इससे क्लैरिटी बढ़िया होती है। शार्पनिंग, इससे हमारा ब्लर हो जाता है, मतलब फट जाती है फ़ोटो। इसको ना ही करें तो बेहतर है।
इसी तरह आप अपने फ़ोटो को एडिट कर सकते हो। ओके, अब नेक्स्ट ऑप्शन है कर्व्स। इसमें आप अपने हिसाब से देखिए जो एरो है आप अपने हिसाब से यूज़ करेंगे, आपको ख़ुद पता चल जाएगा कि कौन सा कहाँ से कैसे होता है। फिर भी ये आप नीचे करेंगे तो आपका ब्राइटनेस कम होगा एंड इसको ऊपर कर देंगे तो ब्राइटनेस होता बढ़ जाएगा। ओके, बट आप अपने हिसाब से करिएगा। और अब हमने खोल लिया वाइट बैलेंस। इसमें देखिए आप बहुत सारे, मतलब कुछ ख़ास नहीं है, ये कलर बस आता है ब्लू एंड येलो एंड और भी कुछ कलर आ सकते हैं, बट ये देखिए पिंक आ सकता है। चलिए इसे एक चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। ये व्यू एडिट ऑप्शन है, इसमें देखिए वाइट बैलेंस लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे आप, ये इन्वर्ट का ऑप्शन है, इन्वर्ट कर लेंगे, ज़ीरो कर देंगे तो आप यहाँ अपने मन चाहे, मतलब जो आपने एडिट किया है उसमें अगर कहीं आपके फेस या कहीं पे इफ़ेक्ट आ गया और वहाँ पे आप ना चाहते हो तो वहाँ से आप इरेज़ कर सकते हो। और अगर आप कैपेसिटी को हंड्रेड कर दोगे तो आप ड्रॉ कर सकते हो। ये आप कभी भी इस्तेमाल कर सकते हो, पूरी एडिटिंग में कभी भी आप कोई सा भी इस्तेमाल कर सकते हो। और दोबारा से आप फिर से अगर वो एडिट करना है, कम ज़्यादा कुछ करना है तो कर सकते हो आप, देख सकते, बट हम नहीं कर रहे हैं तो आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हो। ओके, बैक आएंगे, बैक आने के बाद हम रोटेट का ऑप्शन आप सब बेहतर ही जानते होंगे। ओके, और ये वाला ऑप्शन आप अपनी फ़ोटो को स्लाइड इधर राइट लेफ़्ट अप डाउन कुछ भी कर सकते हो। एंड वाइट ब्लैक कलर दिए हैं कि आपका जो बैकग्राउंड बच जाएगा तो वो ब्लैक एंड वाइट कौन सा रहे। ओके, एक्सपेंड, ये भी ये भी बढ़िया ऑप्शन है, आप अपने फ़ोटो को फ्रेम में कर सकते हो, वाइट एंड ब्लैक दोनों में ही कर सकते हो। ओके, बट मैं नहीं करूँगा। आप फर्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपकी फ़ोटो फिर से पहले जैसी हो जाएगी, मतलब वन टाइम। एंड ये ब्रश में आप देखिए सेचुरेशन, आप जहाँ चाहो वहाँ सेचुरेशन कर सकते हो। देखिए मैं इरेज कर रहा हूँ मेरे चेहरे पे तो मेरे चेहरे पे सेचुरेशन आ गया है, रेड इफेक्ट आ गया है। और अगर आप इसको माइनस में कर दोगे तो सेचुरेशन का निगेटिव हो जाएगा, यानी कि सेचुरेशन का निगेटिव एकदम वाइट होता है। ये देखिए, उससे पहले मैंने इरेज पे किया था तो आप इरेज कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन था, आप इसी तरह सारे कर सकते हो, सब चेक कर सकते हो आप कम ज़्यादा करके। एक्सपोज़र है, एक्सपोज़र से लाइट बढ़ती है और अगर हम माइनस में कर दें तो डार्क हो जाता है, देख सकते हो आप। एंड नेक्स्ट ऑप्शन भी एक्सपोज़र ही की तरह है ये वाला भी, बट कुछ ख़ास नहीं है, ख़ास बहुत है।
और नेक्स्ट ऑप्शन करते हैं हम। ये हीलिंग है, इसमें देखिए मेरे नोज़ पे निशान बना है, मैं इसको गायब कर सकता हूँ। इस हीलिंग से जो आपके डार्क सर्कल होते हैं, दाने वगैरह होते हैं, तो वो हट जाता है। देख सकते हैं आप, मैंने एक ड्रॉ किया, हट गया मेरा। वो सही पार्ट का खींच के गलत जहाँ दाने वगैरह होते हैं वहाँ पर ला देता है, ऐसे ही कुछ है। ओके, नेक्स्ट है हमारा एच डी आर स्कैप, इसको ओपन करते हैं। ये भी बढ़िया इफेक्ट देता है हमारे फ़ोटो को। कैपेसिटी फ़िल्टर स्ट्रेंथ कम करें तो ही बेहतर है। बाकी चार ऑप्शन और हैं। ओके डन। अब बैक कर लेते हैं। बैक करने के बाद मेरी वीडियो देख सकते हो आप, काफ़ी लंबी हो गई, इस वजह से अब मैं एडिट नहीं करूँगा। और ये एक्सपोर्ट पे क्लिक करके मैं अपनी फ़ोटो को सेव कर लूँगा। कैसी लगी आप लोग को मेरी वीडियो? अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ओके, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Bye and take care.